Good morning students, today we are going to start chapter number 8 of class 6, name of the chapter is Body Movesments Students, इस chapter दे विचे अपपा Body Movesments दे रिगार्डिंग डिसकस करांगे साथी body दे विचे किते joints प्रेजन्ट हुन्दे ने, ओ joints दे नाम कीने ओ सब बारे भी अपा इस chapter दे विचे डिसकस करांगे Okay students, first topic है Human Body and its Movesments बहुत सारीयां मुवमेंट्स ने स्टूडेंट्स जो साड़ी बॉड़ी परफॉर्म कर दिये इस तो बिना ओर भी बहुत सारीयां मुवमेंट्स ने स्टूडेंट्स जो साड़ी बॉड़ी परफॉर्म कर दिये जिन्यां भी मुवमेंट्स साड़ी बॉड़ी दे विच हुं दियाने ओ बोन्स और जॉइंट्स करके हुं दियाने For example student, अपपा अपनी elbow, elbow means कूणी, कूणी नोँ अपपा bend कर देया, तो कीदे करके bend हुन दिया, joints करके, जो की bones दे विच प्रेजेंट हुन देने Okay students, right hand side picture दिती गई है, ओधे विच तुसी देख सकते हैं students, कि निया सारिया movements ने, चाहे अपा exercise करिये, चाहे अपा play करिये ओधे दोरान जिन्यावी movements हुन दिया ने, ओ सारिया movements साड़ी body ही perform कर दिये, ओके students Next है joints, हाँजी students, joint की हुन दा, a place where two bones meet is called joint, joint हुन दा जोड मिन्स ओ जगा, जित्थे two bones, दो हड़िया आपस चाहके जोड़ दिया ने, उन्हों अपा की करने है, joint करने है Joint दिया, two types हुन दिया ने, students, movable joint हुन दा, मतलब जो joint move कर सकदा, दूसरा, immovable joint हुन दा, जो joint move नहीं कर सकदा movable joint दे विच, hinge joint, pivot joint, gliding joint, ball and socket joint, immovable joint दे विच, fixed joint, okay students, हुन वन बाइवन अपा इरना बारें discuss कर देया So, first है, ball and socket joint, ball and socket joint जो है, students, वो साड़े pelvic region और shoulder दे विच, present हुन दा ए जो joint है, student, ए दे विच, एक bone, दूसरी bone दी hollow cavity दे विच, जाके insert हुन दिया Okay students, जो ball and socket joint है, students, वो साड़ी legs दी upper part और shoulder दी movement दे विच, help कर दा हाँ, students, left hand side, तुसे picture देखो, ए साड़े shoulder दी picture है ए दे विच, तुसी देखो, एक ball like structure दिता हुया है और ओदे उपर एक hollow cap है, मतलब खाली जा cap है So, ओ, खाली cap नो ही अपा की कहने है, hollow cavity कहने है मतलब एक bone दी hollow cavity दे विच, दूसरी bone जाके insert हो जान दिया फिल्कुल ball like, जी मैं ball किसे hollow cavity जाके fix हों दिया, उसे तरीके नाल एक bone, दूसरी bone दी अंदर ली जो cavity हों दिया ओदे विच जाके fix हो जान दिया, इसे लिए दा नाम किया ball and socket joint ओके students, फिर right hand side तुसी देखो, hip joint, मतलब एक साड़ा pelvic region है, hip joint एनू अपा कहने है एथे भी ball and socket joint जो है, ओदे करके ही bone जो है, जूड़ी हों दिया pinkish जा area है students, pink color दे विच जो है, ओ साड़ी bone है और दूसरा, sky blue और dark blue color दे विच जो ring like structure है, ओकी है, socket है, means hollow cavity है तो ओ hollow cavity दे विच साड़ी bone जाके insert होई है, ओके students, वे दोनों केड़े joint ने, ball and socket joint next आगे है students, pivotal joint, pivotal joint जो है students, ओ present होंदा, जित्थे साड़ी neck, साड़े head दे नाल जाके join कर दिया, होणे इदर तुसी right hand side दी जो picture है, skull वाली, ओदे विच देखो, ओदे विच साड़ी neck दी जो bone है, मतलब जो साड़ी हो आ रही है, spinal cord, backbone आ रही है, ओ जाके उपर skull देना, join होई होई है, कीदे करके join होई है हो, pivotal joint करके, okay students, और जो यह pivotal joint है, ए साड़े head दी, movement दे विच हेल्प करदा, मतलब ए दे करके ही साड़ा head जो है, ओ forward और backward movement शो करदा, और left and right movement भी शो करदा, okay students, फिर एदर तुसी, left side जो picture है, ओदे विच देखो, ए साड़ी arm दी bone है, मतलब जो साड़ी band दे विच बोन्स present होई होई है, साड़ी band है, जो lower reason होँदा, ओथे two bones होई होई है, students, एक अलना, दूसरी radius, अलना और जो radius है, students, ओ एक दूसरे देना, join होई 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 है, कीदे करके, pivotal joint करके, okay students, pivotal joint दे विच की होई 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 है, और आलना और radius भी अधना ही join होई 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 ओके स्टूडेंट्स होन तुसी एद्धर लेफ्ट हैंड साइड दी पिक्चर देखो ए साड़ी नीदी पिक्चर है मिन साड़ा गोड़ा है एदे विच जो आपस जो बोंच जोईन होई याने कीदे करके होई याने हिंज जोईन करके ओके स्टूडेंट्स असी अपनी गोड़े तो जो लेग इए उन्हों अपस जोड़ियां होई याने उपर नीचे वाली बोन कीदे करके जोड़ियां स्टूडेंट्स हिंज जोईन करके यन्व अपना एल्बो जोईन्ट भी कहनने है नेक्स्ट आ गया fixed joints हांजी students fixed joint हुंदे ने जो move नहीं कर दे हुंदे जेडियां bones immovable हुंदी आने और जेड़े joint immovable हुंदे ने students उन्हानों अपा fixed joints केनने या ओके students साढ़ी skull दे विछ bones present हुंदी आने students और साढ़ी skull दे दो portion हुंदे ने एक नूँ अपा upper jaw केनने और दूसरे नूँ अपा lower jaw केनने students एदर दूसरी picture देखो जो उपर picture इते दिती हुई या skull दी ओधे विछ joints लेबल कीते ने fixed joints मतलब साढ़ी skull दे विछ जो joints ने और fix ने और move नहीं कर सकते ओके students फिर नीचे जो skull दी picture है ओधे विछ देखो एक अपर jaw है एक lower jaw है ओके students जो अपना अपर jaw हुंदा ओं इम्मूवेबल हुंदा मतलब ओ move नि करदा बट जो अपना lower jaw है मतलब जो साढ़ा नीचे वाला दंदादा हिस्सा है ओं move करदा इसलिए lower jaw नहीं अपना कहने कि ओं move बला और अपर jaw immove बला ओके students नेक्स्ट आ गया skeleton all the bones in our body form a framework to give a shape to our body साढ़ी body दे विचे जिन्नियां भी bones present हुंदियाने students ओं एक framework बणा दियाने ताकि साढ़ी body ने एक वदिया particular shape मिल सके और ए जो framework हुंदा students एनुँ अपना skeleton कहने है okay students की कहने है skeleton कहने है एदर देखो दो picture दितियां हुई याने दोना दे विचे किया skeleton है okay students ए अपना skeleton है हड़ियां दा पूरा टांचा है okay students और अपना जो skeleton है एदे उपर muscles present हुंदेने और अपनी skin हुंदिया एही skeleton करके जो अपनी body नो एक shape मिल दिया okay students साधी body दे विचे जो total bones ने ओ 206 हुंदिया ने students और साधी body चे cartilages present हुंदेने और ligaments present हुंदेने okay students बट जे अपन newborn baby दी गाल करिये students ता new born baby दे विचे 300 bones present हुंदिया ने बट जिमे जिमे बेबी दी growth हुंदिया ओधे system develop होने शुरू हुंदेने ता ओ bones ओधे विचे degenerate हो जान दिया और फिर end ते किन्या रह जान दिया ने 206 ओके students अपनिया bones नू एक्सरे दे विचे देख सकते हुंदिया हांजी students next है bones of the hand student साड़े hand दे विचे बहुत सारे small small bones जोने ओ प्रेजेंट हुंदिया ने साड़े hand दे विचे total 27 bones प्रेजेंट हुंदिया ने ओके students साड़ा जो hand है और जो साड़े fingers ने ओदे विचे बहुत सारे joints जोने ओ प्रेजेंट हुंदिया हुंदिया हुंद तुसी picture देखो students एदे विचे उपरला जो portion है साड़े fingers उन्हों आपा phalanges केनने हां और जो दूसरा नीचे वाला हो किया metacarpal bones ने मतलब साड़ी है ली तो जो bones स्टार्ट हुंदिया ने उन्हों आपा metacarpal bones केनने हां हांजी students next है bones of the hand student साड़े hand दे विचे बहुत सारे joints जो ने उन्हों present हुंदिया ने उन्हों तुसी picture देखो students एदे विच उपरला जो portion है साड़े fingers उन्हों आपा phalanges केनने हां और जो दूसरा नीचे वाला हो किया metacarpal bones ने मतलब साड़ी हथे ली तो जो bones स्टार्ट हुंदिया ने उन्हों आपा metacarpal bones केनने हां ओके students next है the rib cage rib cage students अपनी chest जो cavity है ओ दे विच प्रेजन्ट हुंदा साड़ी chest दे विच बहुत सारे और backbone जो हुंदिया अपनी backbone नो भी join करके एक box like structure बनों दिया students यून्हों आपा की कहने है rib cage कहने है okay students मिन्स pincher कहने है students ए रिब केज जो है हांजी students next है the rib cage rib cage की उन्होंदा students पसलिगा साड़ी chest दे विच बहुत सारे chest bones present हुंदिया ने और साड़ी chest cavity दे विच students ribs भी present हुंदिया ने जो ribs ने students ओ chest bone और backbone नो आपस दे विच जोईन करके एक box like structure फॉर्म कर दिया ने मैं तुसी एथे picture दित्ती हो ओ दे विच देख सकते हूं सो एच इनना पूरा frame है जो box like structure है इन्हों अप्पा की कहने है rib cage कहने है मिन्स पसलिगा कहने है साड़ी chest दे विच टोटल 12 pairs हुंदे ने ribs दे ओके students जो rib cage हुंदा ओ साड़े body दे internal parts नो protect कर दा जी में कि साड़ा जो heart है सब तो important part है ओ साड़ी rib cage दे अंतर हुंदा मिन्स साड़ा rib cage heart नो भी और होर भी जड़े internal parts ने उनना नो protect करके राख दा ओके students नेक्स्ट है backbone backbone साड़ी रीड़ी हड़ी जो हुंदिया students backbone जो है students एक long bone तो बनी हुंदिया एक वड़ी हड़ी तो बनी हुंदिया जो साड़ी backbone है students ओ segmented हुंदिया मतलब बोदे विचे segments present हुंदे ने जीनों आपा कहने हम मान की ओके students backbone जो है ओ फ्लेक्सिबल हुंदिया जीदे करके अपा अपनी back नू अराम नाड बेंड कर साकते हैं अपा चोक भी साकते हैं खड़े भी हो साकते हैं okay students क्यों क्योंकि साड़ी backbone flexible हुंदिया और soft हुंदिया है ओके students और छोटिया छोटिया बोंस तो बनी हुंदिया साड़नों साड़ी backbone दी वधिया तरीकेन और केर कारनी चाहिए स्टूडेंस क्योंकि जे बैकबोन ते कोई इंजरी हो जवे तो अधे नार साधे बाडी पार्ष ने वो काम करना बंद कर दिन देने स्टूडेंस हो देखो एधर जो राइट हैंड साइट ते जो डायग्राम देती हो है जो पिक्चर दिती हो कौई घाएंडवार्डबून और विच रिब ग़े gir male मतलब बैकबोन रिब की यजदे नाल जूड़ी होई हुन दिया ओके स्टूडेंट्स और जो लेप साइट ते या पिक्चर ओधे विचे ओनली बैकबोन दिखाई गया जी दे विचे दखाया कि ओधे विचे सेगमेंट्स मिन्स मान के प्रेजन्ट हुन देने ओके स्टूडेंट्स नेक्स्ट है शोल्डर बोन्स एंड पैल्विक बोन्स हांजी स्टूडेंट्स जो साड़े शोल्डर्स दे विच बोन्स प्रेजन्ट हुन दियाने उन्हों अपना शोल्डर बोन्स कहने आँ अपनिया shoulder bones नो touch करके feel कर सकते हैं ओके स्टूडेंट्स अपर ली picture है जो उपर बनी होई है picture दिती होई है साथे shoulder दी picture है जी दे विछ sky blue जा रिब केज और होदे नाल creamy shade दे विछ जो half rib केज और portion बने होई है वह अपना shoulder दा ओके स्टूडेंट्स एक हीने shoulders दियां bones ने जीनुँ आपन टच करके भी feel कर सकते हैं ओके स्टूडेंट्स पैल्विक bones जो हुंदियाने स्टूडेंट्स उस साथे pelvic region दे विछ present हुंदियाने pelvic region मिन साधा hip region हुनदा ओके students जो pelvic region हुनदा students ओने साधे stomach दे नीचे जो भी body portion हुनदा ओनु enclosed किता हुनदा cover करके रख्या हुनदा और ये hip region हुनदा और pelvic region करके ही अपा बैठ साकते हैं मतलब एही reason हुनदा जीदे करके अपा उठ दे या फिर बैठ दे या ओके students तो एदर right hand side तुसी देखो जो नीचे picture बनाई हुई है ये की दी picture हा pelvic bone सी मतलब pelvic region दी ओके students next है skull and human ear skull बार ये अपा पहलना भी पढ़िया students skull दे विच इम्मूवेबल जो ने joint हुनदे ने और एक अपर जो हुनदा एक लोवर हुनदा अपर जो है इम्मूवेबल हुनदा लोवर जो है मूवेबल हुनदा okay students जो skull है वो बहुत ज़्यादा hard covering हुनदी अपने head दी okay students skull जो है बहुत सारिया joint bones तो बढ़िया हुनदा मतलब काफी सारिया bones आपस जोईन करके skull बनाओ दियाने और जो skull दा main function है students हो यह है कि skull आपने बहुत important body part नो protect करदा और ओ important body part केड़ा अपना brain okay students फेर आगया human ear human ear जो है students ओ काटीलेजिस तो बनेया हुनदा काटीलेजिस जो हुनदे है students ओ soft हुनदेने और easily bent हुनदेने okay students मतलब हुनदिया bone like structure यहा पर bone नहीं कहाँ सागदे क्योंकि bones जो हुनदेने but काटीलेजिस जो ने ओ soft हुनदेने और easily bent हो जानदेने साड़े ear दे विच जो present हुनदेने ओ काटीलेजिस हुनदेने एसे लिए अपने ear नुँ fold कर सकते हुन road सकते हुन bent कर सकते हुन क्यों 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 दे विच काटीलेजिस प्रेजन्ट हुनदेने जो कि soft हुनदेने फेर साड़े ear दा इदर तुसी picture देखो ear दी ear दा जो निचे वाला portion उन्दा students जिते दुसी देखो है ना निचे वाला portion जिते आप एरिंग वगारा पहन देया girls पॉंदियाने ओ निचे वाला जो portion आपका की करने है ear lobe करने है okay students की करने है ear lobe कईया दे विच ये ear lobe जो है मतलब attach हुनदा मतलब जुड़या हुनद और कईया दे विच ये ear lobe जो है ओ थोड़ा जो अलाग हुनदा अपने face दी skin तो थोड़ा अलाग हुनदा okay students next आगे muscles muscles जो ने students next है students muscles जो muscles ने students ओ साड़ी सारी body दे विच प्रेजन्ट हुनदेने muscles ने साड़ीया bones नो cover करके रख्या हुनदा जो muscles ने students ओ पेर दे विच वर्क करदेने और muscles जो ने contraction और relaxation चे help करदेने साड़ी body parts चे ओ movement शो करदेने साड़ी legs या arms चे ओ movement शो करदियाने ओ कीदे करके ने muscles करके क्योंकि muscles ही ने जो contraction और relaxation करदेने okay students होन तुसी यह ददर देखो left hand side ते जो picture है साड़ी arm दी picture है साड़ी बहाँ है okay students so असी अपनी arm जो है अग्ये पिछे करदेया कीदे करके करदेया एक तब bones करके joints करके और muscles जेदे विचे साड़ी help करदेने okay students जे साड़ी muscles नहीं होनगे ता अपनिया bones जो ने साड़ी skin दे विचे चोब सागदियाने है ना एदना ना होवे एसे लिए साड़ी skin दे अंदर muscles प्रेजन्ट हुन देने muscles दे अंदर bones प्रेजन्ट हुन देने okay students so एं muscles जोने contraction और relaxation करके साड़ी body parts दी moment नो easy कर दियाने okay students एथे arms है और एदर तुसी देखो right hand side दे lag दी moment है okay students so with this we finish your half chapter half chapter अपपा discuss कर ले आवा students त्या आनना तुसी lecture नूँ सोणना एनू सामझना और चिनना अपपा इथे discuss कीता और तुसी अपनी book ते science दी book ते read भी करना okay students so जो बाकी half है और अपपा next lecture दे विचे discuss करांगे okay students